नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हम पढ़ रहे हैं शिक्षा मनोविज्ञान और ये है आपके वीडियो कक्षा 11 की जो पाठ्य पुस्तक है RBSE बोर्ड की वो। और इसमें मैं आपको दिखा दूं कि हमने इसमें ये जो है ये छः सात आठ नौ दस ये पाठ हमने पढ़ लिए हैं। इनके वीडियो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, लास्ट में मिल जाएगा। अब ये पाठ अपने को पढ़ने हैं, ठीक है, पांच पाठ। इनमें से भी कुछ टॉपिक आपके नहीं है पाठ्यक्रम में रीट के अकॉर्डिंग। तो मनोविज्ञान का परिचय, इस पाठ को हम आज पढ़ने वाले हैं। इस पाठ को हम दो पार्ट में पढ़ेंगे, ठीक है, भाग एक भाग दो। ओके, तो शुरू करें। पहले ये किताब में थोड़ा अच्छा मैटर दे रखा है। किताब शुरू होती है तो प्रस्तावना जो है इसको भी हम पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि इसको पढ़ने से आपको मनोविज्ञान के महत्व का पता लगेगा कि मनोविज्ञान भी क्या चीज़ है। प्रस्तुत पुस्तक मनोविज्ञान की वह शाखा है, यानी शिक्षा मनोविज्ञान भी मनोविज्ञान की एक शाखा है जिसके अंतर्गत मानवीय व्यवहार का वातावरणीय परिस्थितियों में अध्ययन किया जाता है। मनोविज्ञान में मानव का जो व्यवहार है उसका वातावरण में अध्ययन किया जाता है। मानव व्यवहार जीवन को जीने की कला, सीखने का अध्ययन, अध्यापन का एक उपागम है। प्रस्तुत मनोविज्ञान की पुस्तक में विभिन्न अध्यायों के माध्यम से मानव व्यवहार को विश्लेषित करने का सांगोपांग यानी बहुत जोरदार रूप से प्रयास विद्यार्थियों के स्तर के अनुकूल किया गया है। मनोविज्ञान की प्रकृति एवं क्षेत्र उन आयामों को समझने का प्रयास है। आयाम का मतलब विस्तार, जिसके द्वारा मनोविज्ञान के उद्देश्य, उसका इतिहास और भारतीय परिप्रेक्ष्य में मनोविज्ञान का विकास, अन्य विषयों से उसका संबंध जो है इसमें हम देखेंगे। मनोविज्ञान की विधियां जिनका उपयोग विभिन्न मानवीय व्यवहार का मूल्यांकन करने हेतु काम में ली जाती है, जिनके द्वारा प्रदत्त संकलन का जो डाटा है उनका मात्रात्मक विश्लेषण विभिन्न सांख्यिकी प्रविधियों और रेखीय प्रदर्शन द्वारा समझाया गया है। शब्दावली देखिए आप। मानव व्यवहार के आधार इकाई जैविकीय कारकों की भूमिका को प्रदर्शित करते हैं तथा तंत्रिका तंत्र के यानी जो संवेदी चीज़ें हैं विभिन्न आयामों को समझने में उल्लेखित है। हमने देखा भी था कि जब संवेग परिवर्तित होते हैं तो क्या क्या प्रेस हो क्या क्या परिवर्तन आते हैं संवेगों के दौरान। मानव विकास उस प्रक्रिया और कारकों का विवरण है जिसके अंतर्गत विभिन्न सिद्धांतों का निरूपण किया गया है। मानव व्यवहार का ज्ञानात्मक पक्ष संवेदना, प्रत्यक्षीकरण एवं अवधान यानी अटेंशन के रूप में विद्यार्थियों को समझने का प्रयास, जो बाहरी उत्तेजनाओं को कैसे प्राणी अपने अंतः में ग्रहण करता है, मस्तिष्क पटल पर स्पंदित और संवेदित होता है। व्यवहार में परिवर्तन और परिमार्जन मूलभूत आवश्यकता है। व्यवहार में परिवर्तन का मतलब चीज़ों को सीखना, जिसे हम अधिगम अथवा सीखना कहते हैं। मान लीजिए कि आप नया फ़ोन लाए और आपने उसको चलाना सीख लिया, एप्पल का फ़ोन लाए चलाना सीख लिया, कंप्यूटर लाए चलाना सीख लिया, तो वो आपके व्यवहार में परिवर्तन है। कोई व्यक्ति कैसे सीखता है, क्यों सीखता है, क्या सीखता है, इस परिकल्पना को विभिन्न सिद्धांतों एवं आकृतियों के माध्यम से समझाया गया है, यानी अधिगम के सिद्धांत। हम स्वयं अपने व्यवहार संपादन को समझने का प्रयास नहीं करते, लेकिन लक्ष्य उन्मुख व्यवहार निरंतर अग्रेसित होता रहता है। यानी हम अपने आप को चाहे समझे या नहीं समझे, मगर हम एक व्यवहार करते रहते हैं। जीवन जीने के लिए स्मरण और विस्मरण भी आवश्यक है। मेमोरी और याद रखना और भूलना। प्रस्तुत पुस्तक में स्मृति और स्मृति के प्रकार ये हमने पढ़ लिए, विस्मरण के स्वरूप और उसके कारण ये भी हमने पढ़ लिए। आपने वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो आप ज़रूर देखें, प्ले लिस्ट में जाकर देख लें, चैनल के ऊपर मिलती है। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देख लें, टेलीग्राम पर देख लें, ऐप में मिल जाएगी, सब जगह मिल जाएगी आपको। <clears throat> इस वीडियो को पूरा देखिए, इसके लास्ट में लिंक मिल जाएगा, ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो विद्यार्थियों को स्मृति वृद्धि के लिए उद्वेलित करता है। जैसे याद करना आवश्यक है, ठीक उसी तरह से विस्मरण भी आवश्यक है। यह उच्च स्तरीय मानसिक क्रिया है जो स्मृति कौशलों का अंकन और स्थायी रूप से अथवा अस्थायी रूप से विद्यमान होता है। अब आप रिकॉल कीजिए, स्मृति के कितने प्रकार होते हैं? तीन। स्मृति की प्रक्रिया क्या है? एक मानसिक प्रक्रिया है। कितने चरण होते हैं? तीन। <coughs> ज्ञानात्मक स्तर उच्च स्तरीय कड़ी चिंतन व भाषा है। चिंतन का भी हम पढ़ चुके हैं, चिंतन क्या है, और हमें जीवन में आने वाली समस्याओं, उनके समाधान, तर्कना, तर्कना क्या है, तर्क करना, मानसिक प्रतिमा, निर्णयन आदि सब भी हम पढ़ चुके हैं। निष्पादित करने की विद्यार्थियों में समझ विकसित करती है। इस हेतु भाषा और उसका उपयोग अभिव्यक्ति के माध्यम से पुस्तक में समेटित किया गया है, जो प्याजे एवं अन्य विचारधाराओं को लेखित करता है। व्यवहार के क्रियात्मक पक्ष या निष्पादन पक्ष के अंतर्गत अभिप्रेरणा एक महत्वपूर्ण स्थान है, मोटिवेशन, जो व्यवहार को अग्रेषित, उद्वेगित या उद्वेलित और अनुकूलित करने में मदद करती है। इस हेतु मूल प्रवृत्तियां, लक्ष्य निर्दिष्ट व्यवहार, पुरस्कार और दंड, अभिप्रेरणा के प्रकार का विस्तृत आलेखन इस किताब में है। तो हम आधी किताब तो पहले के 10-12 वीडियोज़ में पढ़ चुके हैं, 5-7 वीडियो में हम और पढ़ लेंगे। 20 वीडियो में आप ये मान लो 10 पार्ट हम कर लेंगे, और आधे घंटा का एक वीडियो माने तो 10 घंटे में। जीवन में चंचलता, चपलता, चातुर्य कैसे आवाप्त है, यह निर्भर करता है संवेगों के कार्य नियोजन पर। भावात्मक उद्वेगन सकारात्मक नकारात्मक संवेगों के रूप में प्रस्तुत है, जो इस ओर इंगित करता है कि संवेग कैसे व्यवहार को प्रभावित करता है। जीवन ही समायोजन है और समायोजन ही जीवन है। बहुत बड़ी बात है ये कि धारणा को संपादित करता है। एडजस्ट करना सीखना जरूरी है। कुल मिलाकर निष्कर्ष यह है कि मनोविज्ञान व्यवहार को संपूर्णता से समझने का उद्गम स्थल है, जो अपने जीवन दर्शन, सामाजिक, सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाओं को समझने में एक लंबी दूरी तय करता है। यद्यपि इस क्रिया प्रक्रिया में बहुत कुछ और निहित है जो अगले कक्षा के पाठ्यक्रम में यानी बारह में हम पढ़ेंगे। विद्यार्थी पुस्तक को हृदय, सहृदय और पूर्ण मनोयोग से पढ़ेगा तो जीवन में जीवंतता का अनुभव होगा। निश्चित रूप से ग्यारहवीं की किताब पढ़ने के बाद में हम कुछ ना कुछ नया सीखेंगे जो हमारे व्यवहारिक जीवन में भी काम आएगा। हमारे भी व्यवहार में परिवर्तन यानी अधिगम होगा, जो कि स्वप्रबंधन में मील का पत्थर साबित होगा। खुद का मैनेजमेंट तो बड़ी चीज़ है, अपने आप को मैनेज करना, अपने संवेगों को, अपने व्यवहार को, वो सब चीज़ें। मैं उस समस्त, यानी यहाँ ये कह रहे हैं प्रोफेसर डॉक्टर विजय लक्ष्मी चौहान, समस्त उन लेखकों के प्रति आभार प्रस्तुत करना चाहूँगी जिन्होंने विषय को सारगर्भित रूप से प्रस्तुत किया। उनको साधुवाद, शुभकामनाएं। ठीक है, तो अब हम शुरू करते हैं आगे मनोविज्ञान का परिचय। यहीं से ले लेते हैं। अब हम क्रम से चलेंगे पांचों पाठ। पहले मैं क्रम से नहीं चला था, क्यों? क्योंकि पहले आपको वो टॉपिक मैंने लिए जो अक्सर आपको गाइड में थोड़े कम मिलते हैं, तो यहाँ हमने डिटेल से देखे, जैसे चिंतन है, स्मृति विस्मरण है, अधिगम है, ये सब चीज़ें हमने देखी। ठीक है, और निश्चित रूप से आपको कुछ इसमें नया मिला होगा। तो इकाई एक है मनोविज्ञान की प्रकृति और क्षेत्र। ये तो पहला पार्ट आता है आपके गाइड में। इसमें हम क्या-क्या देखेंगे? मनोविज्ञान की परिभाषाएं, उसके लक्ष्य, मनोविज्ञान का इतिहास, भारत में मनोविज्ञान का विकास और मनोविज्ञान की अन्य जो विषय, उन मनोविज्ञान के शाखा और अन्य विषयों से संबंध। ठीक है, और लास्ट में इसमें अपने को वस्तुनिष्ठ प्रश्न वगैरह भी मिलेंगे। तो प्रस्तावना शुरू करें। मनोविज्ञान में प्राणियों का अध्ययन किया जाता है, ये तो आप जानते हैं, सजीव का अध्ययन होगा, निर्जीव का तो होगा नहीं। ठीक है, प्राणियों का होगा, यानी मनुष्य का भी, पशुओं का भी, कुत्ते बिल्ली का भी। प्राणी कैसे प्रत्यक्षण करता है, सीखता है, सोचता है, याद करता है, समझता है, साथ ही साथ अपने पर्यावरण और के वस्तुओं और घटनाओं के साथ किस तरह की अंतःक्रियाएं करता है। यानी पर्यावरण का मतलब आसपास का माहौल, समाज आदि का अध्ययन मनोविज्ञान में किया जाता है। यानी प्राणियों का अध्ययन, उनके व्यवहार का अध्ययन और उनके समाज के साथ जो अंतर संबंध है, अंतःक्रियाएं हैं, इंटरेक्शन है, उसका अध्ययन। इसके अलावा मनोविज्ञान कुछ इन प्रश्नों पर भी उत्तर ढूंढने का प्रयास करता है। व्यक्ति क्यों किसी चीज़ को आसानी से याद कर लेता है तथा दूसरी चीज़ को काफ़ी प्रयासों के बाद भी याद नहीं कर पाता है ना, ये बड़ी समस्या। तो इसमें रुचि, अभिप्रेरणा, उनका रोल होता है। स्मृति के स्तर का भी फर्क पड़ता है। व्यक्ति में चिंतन, थिंकिंग का विकास कैसे होता है, चिंतन क्या है, भिन्न भिन्न व्यक्तियों का प्रत्यक्षण भिन्न भिन्न क्यों होता है, व्यक्तित्व का विकास कैसे होता है, आदि आदि। इस उत्सुकता एवं जिज्ञासा के कारण ही हम ये सोचने के लिए भी बाध्य हो जाते हैं अब हम आगे देखते हैं, और मैं जूम करना भूल गया था, इसको जूम कर लेते हैं अब, ताकि आपको मोबाइल की स्क्रीन में देखने में किसी प्रकार का कोई कष्ट जो है वो आपको नहीं हो। और अब जूम ही चलेगा इस प्रकार से ही, ये पूरा आ गया ना आपके एकदम स्क्रीन पे है। इस प्रकार लोग एक दूसरे से बुद्धि, अभिक्षमता एवं स्वभाव में भिन्न है। आपने देखा सभी मनुष्य की बुद्धि, उनकी क्षमता, उनका स्वभाव अलग-अलग होता है। क्यों होता है? यह है व्यक्तिगत भिन्नता। इस पर सबसे ज़्यादा अध्ययन किसने किया? कमेंट कीजिए। कमेंट एक दो विद्यार्थी करते हैं, बाकी करते नहीं है ना। तो सबसे ज़्यादा अध्ययन किसने किया था? गाल्टन। वे कभी प्रसन्न तो कभी दुखी होते हैं, कभी अपना मूड ऑफ, कभी मूड ऑन होता है। क्यों? क्योंकि ये संवेग होते हैं, अलग-अलग समय अलग-अलग विचार आते हैं। किस प्रकार वे एक दूसरे के मित्र और शत्रु हो जाते हैं। कुछ लोग किसी कार्य को जल्दी सीख लेते हैं, जबकि कुछ दूसरे उसी कार्य को सीखने में ज़्यादा समय लगाते हैं। इन प्रश्नों का उत्तर एक अनुभवहीन व्यक्ति भी दे सकता है तथा वह व्यक्ति भी जिसे मनोविज्ञान का ज्ञान है। उत्तर तो दोनों देंगे, मगर उत्तर तार्किक होगा मनोविज्ञान वाले का। एक अनुभवहीन व्यक्ति सामान्य ज्ञान के आधार पर इन प्रश्नों का उत्तर देता है, जबकि मनोवैज्ञानिक इन क्रियाओं के पीछे छिपे कारणों का क्रमबद्ध रूप से अध्ययन करने के बाद इन प्रश्नों के वैज्ञानिक उत्तर देता है। प्रस्तुत पाठ में हम मनोविज्ञान के स्वरूप एवं क्षेत्र को विस्तार से पढ़ेंगे। तो शुरू करें मनोविज्ञान की परिभाषा और लक्ष्य। मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी, ये अंग्रेजी का शब्द है, ध्यान रखना, साइकोलॉजी अंग्रेजी का शब्द है। ये दो ग्रीक, याद रखना ग्रीक यानी वहां लेटिन और ग्रीक दो ऑप्शन आपको मिलेंगे, तो आपको ग्रीक ही करना है ग, ठीक है। मनोविज्ञान, ग शब्द आ रहा ना, विज्ञान, तो ग्रीक, ऐसे ट्रिक आप बिठा लो, या आप इसको ग्रीक या यूनानी, यूनानी भी कह सकते हैं। और इसके पीछे अगर अपन लॉजिकली बात करें तो इसमें क्या हुआ था मित्रों कि यूनान जो है ना, यूनान में पहले बहुत बड़ी सभ्यता थी प्राचीन काल में, और सुकरात, अरस्तु, प्लेटो ये सब यूनान के ही विद्वान हैं। तो अंग्रेजी, जैसे हिंदी के बहुत सारे शब्द संस्कृत से निकले हैं, वैसे अंग्रेजी के बहुत सारे शब्द या तो ग्रीक से निकले हैं या फिर लैटिन जो भाषा है, जो कि रोमन जो साम्राज्य था उसकी थी, उनसे निकले हैं। तो मनोविज्ञान शब्द कहाँ से आया है? ग्रीक से। कौन सा? साइके। स्पेलिंग भी याद कर ले मैं, P S Y C H E. P silent रहता है, एस वाई का आई के रूप में बोला जाता है हमेशा, तो साई के, सी एच ई के। सी एच वाला तो हेडेक है ही, कभी क, कभी च, कभी श, तथा लोगोस, ठीक है, से मिलके बना है। साइके का अर्थ है आत्मा। अब आत्मा वो नहीं आप डर जाओ आत्मा निकल के, आत्मा मतलब हम कहते हैं ना अंतरात्मा जाने, है ना, अंदर की चीज़।
लोगोस का अर्थ है तर्क, ज्ञान, विवेचना, ठीक है। तो साइके लोगोस आप जानते हैं, मगर फिर भी रिवीजन हो गया। अतः इस शाब्दिक अर्थ के अनुसार मनोविज्ञान को अब ये एकदम पूरी तरह से प्रमाणित है, है। गाइड में हो सकता है कहीं कोई स्पेलिंग वगैरह का कोई मिस्टेक हो जाए टाइप, मगर ये मनोविज्ञान की जो पुस्तक है बोर्ड वाली, ये आप RBSE में सोर्स के रूप में दे सकते हैं कि देखो यहाँ ये लिखा हुआ है। अतः इस शाब्दिक अर्थ के अनुसार मनोविज्ञान को आत्मा का अध्ययन कहने वाला विषय था, स्टडी ऑफ सोल। आरंभिक ग्रीक दार्शनिक, जैसे शुरू शुरू के जो लोग थे ना, अरस्तु, अरस्तु की किताब का नाम याद है ना, पॉलिटिक्स, प्लेटो की रिपब्लिक, तो ये तो बहुत बड़े विद्वान थे, आज भी जाने जाते हैं ये। उन्होंने मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान कहा, यानी मन यानी आत्मा, कि जो आत्मा के बारे में समझ लें, व्यक्ति को अंदर को समझ ले, उसकी अंतरात्मा को। सत्रहवीं सदी के दार्शनिकों जैसे लेविनिज, अब ये सत्रहवीं सदी क्या होती है मैं हिस्ट्री के हिसाब से आपको बता दूं कि 1600 से लेके और 1700 तक का जो समय था उसे सत्रहवीं सदी कहते हैं। 1600 से लेके 1700, तो ये बीच लास्ट वाला जो है ना उससे गिना जाता है। तो लीविनिज, लोक आदि ने साइके शब्द का अधिक उपयोग अर्थ मन से लगाया। तो देखो मन और सोल में फर्क है। मन यानी यहाँ माइंड से लिया है, माइंड से, मस्तिष्क, क्योंकि सारे विचार जो है मस्तिष्क में आते हैं। यहाँ मन वो नहीं है जो हम कहते हैं चंचल है, मन भटक गया, मन में आ गई कि चलो जाके बाहर घूमे आओ, वो मन नहीं। यहाँ मन का मतलब है माइंड, मस्तिष्क। और लोक, लोक का आपको पता होगा, ये काफ़ी बहुत बड़ा दार्शनिक था। इसने कहा कि बालक एक कोरी स्लेट के समान है, टेबुला रासा नाम इसने दिया था, और जो है उस पर हम जो चाहें लिख सकते हैं, यानी बालक को हम जैसा चाहे बना सकते हैं। तो इस तरह के लोगों ने मनोविज्ञान को मन के अध्ययन का विषय माना, माइंड का। परंतु आत्मा या मन यानी सोल और मन, सोल एक ऐसी चीज़ हम मानते हैं कि जो चेतना है मनुष्य के अंदर, अंतरात्मा है, वो दोनों ही कुछ ऐसे पद थे जिनका स्वरूप अप्रेक्षणीय है। अब मान लीजिए कह दे कि दिखाओ, मन को दिखाओ, आत्मा को दिखाओ, तो कोई परीक्षण तो कर नहीं सकते। अब ये तो विज्ञान है, विज्ञान में तो परीक्षण चाहिए, हम तो ऐसे विज्ञान ना मानेंगे नहीं इसको, मतलब ऐसे कहा अदर्शनीय है। अतः इन दोनों ही तरह की परिभाषाओं को वैज्ञानिकों ने स्वीकार नहीं किया। इसके बाद लोगों ने मनोविज्ञान को चेतना या चेतन अनुभूति यानी कॉन्शियस, चेतना का मतलब जो चेतन और अचेतन, मान लीजिए अपन चेतन अवस्था में है, एक अचेतन नींद में होते हैं, तो चेतन अवस्था चेतना जो है उसको उन्होंने कहा कि इसका अध्ययन करते हैं। मतलब चेतना जो है ना मनोविज्ञान में वो ही काम करवाती है मनुष्य से।
अब इसमें जो है विलियम वुंट और उनके शिष्य टिचनर, ये याद रखना, वुंट और टिचनर ने इसके समर्थक थे चेतना के, याद होगा ना। इसकी एक मैंने ट्रिक भी बना रखी है। आम, आम आते हैं ना, आम कौन से महीने में आते हैं? अक्सर चेत के बाद आते हैं, आम चेत में आते हैं। तो पहले आत्मा का अध्ययन, फिर मन का अध्ययन, फिर चेतना का अध्ययन, ठीक है। चेत बैसाख के महीने में आम आ जाते हैं। तो ये ट्रिक बना रखी है मैंने, आत्मा का अध्ययन, मन का अध्ययन, चेतना का अध्ययन, ये क्रम है मनोविज्ञान का, ठीक है। यानी पहले आत्मा को माना, फिर ये, फिर ये, और वर्तमान में व्यवहार को जो है वो अपनाए हुए हैं। तो वुंट और टिचनर जो है ये जो है चेतना के समर्थक थे, मन के लोक, ठीक है, और आत्मा वाले में पुरानी जो अरस्तु प्लेटो। परंतु इस परिभाषा को भी वैज्ञानिक अध्ययन के लिए स्वीकार नहीं माना गया, क्योंकि यह वैज्ञानिक ढंग से परीक्षणीय करने, ये तो वही बात है चेतना वाली, तो समझने में मदद नहीं थी। अब आया विलियम वुंट जो है वो प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक भी माना जाता है। पता ना आपको, इसने एक प्रयोगशाला बनाई थी। तो यहाँ से ये फैक्ट निकलते हैं, आपके रटे हुए हैं मगर रिवीजन कर रहे हैं, आपको यह नहीं लगे कि ग्यारहवीं की किताब में क्या है। विलियम वुंट को प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। उसने जर्मनी में लिपजिंग में एक विश्वविद्यालय में अठारह सौ उन्नासी में पहला मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला खोला। यानी जैसे प्रयोगशाला होती है विज्ञान की, उसमें तो वो रहते हैं ना कई केमिकल वगैरह और वो जार वार वो परखनलियाँ वो रहती हैं। अब मनोविज्ञान की प्रयोगशाला में क्या रहा होगा, उसमें हो सकता है कोई म्यूजिक सिस्टम रूम वूम हो, आवाज़ें वगैरह उसमें अलग-अलग निकालें, अलग-अलग परिस्थितियों में व्यक्ति पर प्रयोग करें, थोड़ा हिप्नोटाइज करने का प्रयास करें, ऐसा कुछ रहा होगा। आधुनिक मनोवैज्ञानिकों द्वारा मनोविज्ञान को अधिक वैज्ञानिक और वस्तुनिष्ठ के रूप में परिभाषित करने की कोशिश की गई। इन लोगों ने मनोविज्ञान को व्यवहार का अध्ययन का विज्ञान माना। तो ये है आधुनिक जो अवधारणा कि मनोविज्ञान व्यवहार का अध्ययन है, स्टडी ऑफ बिहेवियर, यानी मेरे मन में क्या चल रहा है कोई मतलब नहीं, मेरी आत्मा क्या है, चेतना क्या है कोई मतलब नहीं, मेरा व्यवहार कैसा है, आपके साथ कैसा है, समाज के साथ कैसा है, स्टूडेंट्स के साथ कैसा है, घर में कैसा है, उसका अध्ययन। और व्यवहार कई बार व्यक्ति का परिवर्तित हो जाता है, व्यवहार में चेंजिंग आ जाते हैं, क्यों आते हैं? यहाँ व्यवहार का परिवर्तन अधिगम नहीं, व्यवहार बदल जाता है, व्यवहार में कई बार गुस्सा करता है, कई बार खुश होता है, क्यों? तो वो सब का जो अध्ययन किया जाता है, व्यक्ति कई बार अपराध कर देता है, कई बार व्यक्ति अच्छा कार्य करता है, परिस्थितियाँ उसमें व्यवहार को परिवर्तित करती है क्या, वो सब चीज़ें जो है उनका अध्ययन किया जा सकता है वैज्ञानिक तरीके से। तो ये मनोविज्ञान को व्यवहार के अध्ययन के रूप में परिभाषा जे बी वाटसन ने सर्वप्रथम दी, ठीक है, सबकी वाट लगा दी उन्होंने सारे इसके और कहा कि नहीं ये मानो, तो जे बी वाटसन। और आप मुझे एक बालक दो और मैं उसे जो चाहे बना दूंगा, ठीक है, मैंने करा, किसने कहा बताओ आप, किसने कहा, कमेंट कीजिए।
व्यवहार को एक ठोस एवं प्रेक्षणीय पहलू के रूप में परिभाषित किया। ऑब्जर्वेबल, ऑब्जर्वेबल का मतलब आप नज़र डालकर देख सकते हैं उसको। जैसे मान लीजिए आप इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है, तो इसमें आप मेरे व्यवहार को, मेरे जो हाथों की गतिविधि है और उन सबको आप देख रहे हैं, ठीक है। अब मान लीजिए मैं यहाँ फ़ोन बीच में जो चलाता रहूँगा तो आप समझ जाएंगे गुरुजी तो हमें कम पढ़ा रहे हैं, फ़ोन चला रहे हैं। तो वो आपने प्रेक्षण कर रहे हैं ना, आप नोट कर रहे हैं ना चीज़ों को, उसे बोलते हैं प्रेक्षण, ऑब्जर्वेशन। पहलू के रूप में परिभाषित किया गया। अतः यह आत्मा, मन या चेतना काफ़ी से भिन्न था, क्योंकि ये सभी कुछ ऐसे आत्मनिष्ठ थे जिनका प्रेक्षण भी नहीं किया जा सकता। आत्मनिष्ठ का मतलब होता है खुद पर निर्भर। जैसे मान लीजिए आपके मन के बारे में मैं कुछ बताऊंगा तो मैं तो वो बताऊंगा मेरे नज़रिए से, यानी आप अगर मेरी मान लो चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, तारीफ करते हैं, मैं सोचा आप बहुत बढ़िया आदमी हैं, बहुत अच्छे हैं, आपने कहा, आपने मेरी कमी निकाल दी, मैं कहूँगा आप तो ख़राब है, तो वो क्या हुआ? वो हुआ आत्मनिष्ठ, यानी खुद की इच्छा के अनुसार मूल्यांकन कर दिया। और वस्तुनिष्ठ होता है कि चाहे मैं करूँ चाहे कोई भी करें, हर हालत में उसको जो फैक्ट है वो मानने पड़ेंगे, तो उसे कहते हैं आत्म वस्तुनिष्ठ, ऑब्जेक्टिव। <clears throat> इसका विषय वस्तु व्यवहारात्मक प्रक्रिया माना गया जिसे आसानी से परीक्षण किया जा सकता था। सीखना, प्रत्यक्षकरण, हाव भाव आदि जिनका वस्तुनिष्ठ अध्ययन संभव है। ठीक है, एक तो सीखने का, एक प्रत्यक्षण यानी चीजें सामने रखने और हाव भाव आदि का, उनका ही अध्ययन मनोविज्ञान कहलाता है, करता है। साथ ही साथ मनोविज्ञान उन मानसिक प्रक्रियाओं जैसे स्मृति, चिंतन का भी अध्ययन करता है जिनका सीधे प्रेक्षण तो नहीं किया जा सकता, परंतु उनके बारे में आसानी से व्यवहारात्मक और मनोवैज्ञानिक आंकड़ों के आधार पर अनुमान लगाया जा सकता है। ठीक है, अनुमान शब्द काम में आया है यहाँ पे, मगर है मानसिक क्रियाएं। इन तथ्यों को ध्यान में रखकर मनोविज्ञान की एक उत्तम परिभाषा सेंट्रोक के अनुसार, ठीक है, सेंट्रोक, ठीक है, तो सेंट्रोक के अनुसार मनोविज्ञान व्यवहार एवं मानसिक प्रक्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है। मनोविज्ञान व्यवहार और मानसिक प्रक्रिया दोनों आ गई। एक तो व्यवहार, व्यक्ति का व्यवहार कैसा है, ठीक है, स्कूल जा रहा है तो कहाँ कहाँ रुक रहा है, बीच में कौन कौन सी दुकान पे रुक रहा है, क्या क्या हरकतें कर रहा है, तो वो व्यवहार हो गया। और मानसिक प्रक्रिया यानी अधिगम, सीखना, तेजी से सीखना, धीरे सीखना, भूलना, चिंतन करना, तर्क करना, बुद्धि बुद्धि की जो है ना उपलब्धियाँ, समायोजन, संवेग, ये सब चीज़ें मानसिक प्रक्रियाएं, तो उनका अध्ययन। तो शेंट्रोक ने जो है ना एक शानदार स्ट्रोक लगाया, बढ़िया परिभाषा दी। बेरोन के अनुसार मनोविज्ञान संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं एवं व्यवहार के विज्ञान के रूप में उत्तम ढंग से परिभाषित किया जाता है। अब परिभाषा ये एक, ठीक है, याद कर लो, वैसे तो दो तीन है, चार पाँच तीन ही है वैसे, नज़र डाल लेना, डालो तो। सिसरेली और मेयर, मनोविज्ञान दो हज़ार छः लेटेस्ट ये, मनोविज्ञान व्यवहार एवं मानसिक प्रक्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है। बात तो वही आ गई, व्यवहार और मानसिक प्रक्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन है, मेयर कह रहा है, मेयर और सिसरेली। ये क्या कह रहा था, मानसिक मनोविज्ञान व्यवहार और मानसिक प्रक्रिया वैज्ञानिक अध्ययन, मनोविज्ञान व्यवहार और मानसिक वैज्ञानिक, तो एक ही बात होगी फिर तो, फिर तो क्या अंतर निकला पता नहीं। मनोविज्ञान के लक्ष्य, अब मनोविज्ञान के लक्ष्य क्या है? मनोविज्ञान मानव एवं पशु, ध्यान रखना, मानव एवं पशु के व्यवहार पर व्यवहार एवं संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं। संज्ञानात्मक क्या है? संज्ञान का मतलब है ज्ञान। जैसे मान लीजिए अब आप पढ़ रहे हैं, ज्ञान ले रहे हैं, आंखों से हम देखते हैं, ज्ञान लेते हैं, ये चीज़ इधर है, इधर है, रोड इधर जाएगी, वो आ, कानों से सुनते हैं, ठीक है, त्वचा से, तो जो ज्ञान हमारे पास जितना भी है वो संज्ञानात्मक प्रक्रिया है। ऐसे अध्ययन के पीछे <clears throat> उसके कुछ छिपे गोल्स होते हैं। मनोविज्ञान के मुख्य लक्ष्य, मनोविज्ञान के मुख्य लक्ष्य क्या क्या है दोस्तों, अभी हम देखते हैं। हम्म तीन है। एक तो है मापन एवं वर्णन, मेजरमेंट और डिस्क्रिप्शन, ठीक है। दूसरा है पूर्वानुमान और नियंत्रण। पूर्वानुमान प्रेडिक्शन, यानी कि व्यक्ति ने ऐसा व्यवहार किया तो आगे भी ऐसा कर सकता है, पुनर्व्यवहार, पूर्वानुमान। या फिर मान लो बालक का मूल्यांकन किया, हमने कह दिया ये बच्चा निश्चित रूप से सक्सेस होगा, टॉप करेगा, पूर्वानुमान। व्याख्या, एक्सप्लेनेशन, ठीक है, व्याख्या करते हैं ऐसा क्यों हुआ, कैसे हुआ। तो मापन और वर्णन आता है ना आपके, मापन और मूल्यांकन आता है इसमें, मापन और मूल्यांकन में फर्क। तो मनोविज्ञान का सबसे प्रथम लक्ष्य, सबसे प्रथम लक्ष्य यहाँ दिया है, प्रश्न बन सकता है ऐसा, प्रणाली के व्यवहार एवं संज्ञानात्मक पर्यायों प्रक्रियाओं का वर्णन करना और फिर उसे मापन करना है। तो पहली बात व्यवहार का और संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं, मानसिक चिंतन वगैरह, तर्क शक्ति, बुद्धि, उनका वर्णन करना, फिर उनका मापन करना, देखना, तभी तो मापते हैं ना कि प्रतिभावान है, क्या है, कैसे है। प्रमुख मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाओं जैसे चिंता या चिंतन, सीखना, अधिगम, मनोवृत्ति, एप्टीट्यूड, अभिक्षमता, बुद्धि आदि का वर्णन करने के लिए पहले उसे मापना आवश्यक है। इसे मापन के लिए कई तरह के परीक्षणों की आवश्यकता होती है। बुद्धि मापन की परीक्षाएं भी हम पढ़ते हैं, उसमें पढ़ेंगे वह ना आर्मी अल्फा, आर्मी बीटा, व्यक्तिगत, सामूहिक। इसलिए मनोविज्ञान का एक मुख्य लक्ष्य मनोवैज्ञानिक प्रक्रियाओं को मापने के लिए परीक्षण या विशेष प्रविधि का विकास करना है। किसी भी मनोवैज्ञानिक परीक्षण या प्रविधि में कम से कम दो गुणा का होना आवश्यक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, कौन से दो गुण? दो गुण किसमें? कोई भी प्रविधि है, कोई भी परीक्षण है, कोई भी टेस्ट है, क्या क्या? एक तो विश्वसनीयता, यानी विश्वसनीय हो कि भाई सही है, रियलेबल, और वेदता, वेद हो। विश्वसनीयता से तात्पर्य इस तथ्य से होता है कि बार बार मापने से व्यक्ति के प्राप्तांक में कोई परिवर्तन नहीं आता। ठीक है, पूछा संविधान लागू कब हुआ? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। अब चाहे मैं चेक करूं चाहे दूसरा चेक करें, उत्तर वही आना है। वेदता से तात्पर्य इस बात से होता है कि परीक्षण वही माप रहा है जिसे मापने के लिए उसे बनाया गया है, वेद रूप से, यानी कि जो उसको मापना है, मापने यानी जो परीक्षण वही माप रहा है जिसे मापने के लिए उसे बनाया गया है, ठीक है, वो वेद है, ऑथेंटिक रूप से है, ऑथेंटिक व्यक्ति ही माप करें। मापने के बाद मनोवैज्ञानिक उस व्यवहार का वर्णन करते हैं। जैसे बुद्धि परीक्षण द्वारा बुद्धि मापने पर यदि किसी व्यक्ति का बुद्धि लब्धि 150 आता है तो मनोवैज्ञानिक यह समझते हैं कि व्यक्ति तीव्र बुद्धि का है और वह विभिन्न परिस्थितियों में बुद्धिमत्तापूर्ण व्यवहार कर सकता है। तो यहाँ क्या हो गया, मापन भी हो गया, भविष्यवाणी भी हो गई, तो दोनों चीज़ें आ गई ना, मापन आ गया, भविष्यवाणी आ गई और पूर्वानुमान हो गया और व्याख्या हो गई, ठीक है। अब पूर्वानु तो मापन तो वस्तुनिष्ठ और वेद दोनों चीज़ें समझ में आ गई आपके। वस्तुनिष्ठ यानी कहीं भी माप उसको चेक कर लो, कितनी बार कर लो, उत्तर वही आए। और वेदता का मतलब जो ऑथेंटिक रूप से अधिकृत है वही उसका मापन करें। पूर्वानुमान और नियंत्रण, मनोविज्ञान का दूसरा लक्ष्य व्यवहार के बारे में पूर्व कथन करने से होता है, ताकि उसे ठीक ढंग से जो है नियंत्रित किया जा सके। यानी पहले पता लग जाए कि भाई इस व्यक्ति ने ये अपराध किया है तो आगे भविष्य में ऐसा कर सकता है। तो जो पुलिस है, इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट है, वो भी साइकोलॉजी जानते हैं। जहाँ तक पूर्व कथन का सवाल है, इसे सफलता, मापन की सफलता पर निर्भर करता है। यानी कि अगर आपका मापन अच्छा है, आपने अच्छा मेजरमेंट लिया है, तो पूर्वानुमान आप ज़्यादा सही निकालेंगे। मापन ही ढंग से नहीं किया तो पूर्वानुमान फिर गलत आएगा। सामान्यतया मनोवैज्ञानिक व्यवहार के मापन के आधार पर ही यह पूर्व कथन करते हैं कि व्यक्ति अमुक परिस्थिति में क्या कर सकता है और कैसे कर सकता है। जैसे अगर हम किसी छात्र के सामान्य बौद्धिक स्तर का मापन करके उसके बारे में सही सही जान लें, तो हम स्कूल में उसके निष्पादन के, निष्पादन का मतलब परफॉर्मेंस, कि वो वो कैसा करेगा, क्या रैंक ला सकता है, क्या कर सकता है, के बारे में पूर्व कथन आसानी से कर सकते हैं। मान लीजिए आप कक्षा में गए, 20 बच्चे हैं, आप ऐसे कैसे कह देंगे, मुंह देख के तो कहेंगे नहीं कि ये होशियार है, ये कमज़ोर है, ये पढ़ाई में होशियार है, ये खेल में होशियार है। नॉर्मल अपन कह सकते हैं, मगर परमानेंट नहीं कह सकते हैं। आपने टेस्ट लिया उनका, ठीक है, और ढंग से टेस्ट लिया सारा हर प्रकार का या सभी सब्जेक्ट का दो भी, तो तब आप कह सकते हैं मापन किया, तब आप बता सकते हैं कि भाई ये बच्चा जो है इस फील्ड में अच्छा आगे जा सकता है, ये वीक है, इसको ये ये सुधार करने हैं। तो अगर मापन आपका सही रहेगा तभी तो आप पूर्व कथन कर पाएंगे। तो अभिरुचि को माप कर यह अनुमान लगाते हैं कि व्यक्ति को किस तरह के कार्य में लगाना उत्तम होगा। तो अभिरुचि को मापते हैं, रुचि किस में है, इसके भी टेस्ट बने हुए हैं, तब हम ये देख लेते हैं कि इस व्यक्ति को इस फील्ड में जाना चाहिए ताकि अधिक से अधिक सफलता प्राप्त हो सके। क्यों? क्योंकि रुचि का काम व्यक्ति ज़्यादा करता है। पूर्व कथन तथा नियंत्रण साथ साथ चलता है, ये ध्यान रखना। मनोवैज्ञानिक जब भी कभी व्यवहार के बारे में पूर्व कथन करता है तो उसका उद्देश्य उसका उद्देश्य उधर चलते हैं इस साइड, व्यवहार को भी नियंत्रित करना होता है।
अब है व्याख्या, मनोविज्ञान का अंतिम लक्ष्य, ठीक है, ये ध्यान रखना है हाईलाइट में। अंतिम लक्ष्य मानव व्यवहार की व्याख्या, क्यों व्याख्या तो लास्ट में होती है, सीधे थोड़ी होती है, लास्ट में एक्सप्लेन करते हैं कि ऐसे हैं वैसे हैं, ऐसे करेगा। व्यवहार की व्याख्या करने के लिए मनोवैज्ञानिक कुछ सिद्धांत का निर्माण करते हैं ताकि उनकी व्याख्या वैज्ञानिक ढंग से की जा सके, ठीक है। ऐसे सिद्धांत ज्ञात स्रोतों, ये गलत है भाई, स्रोत शब्द गलत है हिंदी की दृष्टि से, जहां तक मुझे मैंने पढ़ा है ये होता है स और ये र स्रोत, बाकी आप ये कमेंट करके बताना एम आई राइट। से तथ्यों को संगठित करते हैं सोर्स विभिन्न प्रकार से और मनोवैज्ञानिकों को उस परिस्थिति में तर्कसंगत अनुमान लगाने में मदद करते हैं जहां वे सही उत्तर नहीं जान पाते। मानव व्यवहार की व्याख्या करना मनोविज्ञान का सबसे अव्वल लक्ष्य है, यानी मानव व्यवहार की व्याख्या करना, क्योंकि जब तक मनोवैज्ञानिक यह नहीं बतला पाते कि अमुक व्यक्ति अमुक व्यवहार क्यों कर रहा है, अमुक मापन प्रविधि क्यों काम कर रहा है, तो वो सही ढंग से न तो उस व्यवहार के बारे में पूर्व कथन कर सकते हैं और नए ढंग से नियंत्रण ही संभव है। तो समझ में आ गई बात आपके। मनोविज्ञान के लिए तीन बातें जो है वो उसकी प्रोसेस में है, जिसमें कि मापन आ गया, व्याख्या आ गई, पूर्वानुमान आ गया। मनोविज्ञान का इतिहास, अब हिस्ट्री, मनोविज्ञान आई कहाँ से? तो मूल रूप से तो कहाँ से आई? यूनान से। यूनान जो है ना सबसे पहले वहाँ से। मनोविज्ञान मानसिक प्रक्रियाओं, अनुभवों, व्यक्त और अव्यक्त दोनों प्रकार के व्यवहारों का क्रमबद्ध और वैज्ञानिक अध्ययन है। सबसे देखो इंपॉर्टेंट, मानसिक प्रक्रिया, अनुभव, व्यक्त जो कह दिए और जो मन में रह गए, अव्यक्त, दोनों प्रकार के व्यवहार का क्रमबद्ध सीक्वेंस से और वैज्ञानिक अध्ययन है मनोविज्ञान, ठीक है ना। मानसिक प्रक्रिया, व्यक्त, अव्यक्त व्यवहार, अनुभव, बौद्धिक प्रक्रिया, मानव का व्यवहार, उन सब का एक क्रमबद्ध और वैज्ञानिक अध्ययन है। मनोविज्ञान शब्द की उत्पत्ति साइके और लोगोस से हुई है। साइके का अर्थ आत्मा, लोगोस का अर्थ शास्त्रीय अध्ययन यानी आत्मा का अध्ययन। इस प्रकार पहले मनोविज्ञान में आत्मा का अध्ययन किया जाता था। अब आत्मा का मतलब यह है कि उसकी अंतरात्मा, कि मनुष्य क्यों काम करता है, कैसे करता है, अंतरात्मा क्या है। वैसे वहाँ आत्मा वो नहीं कि भी मरने के बाद आत्मा कहाँ जाती है, वो नहीं है, तो वो भी अध्ययन भी मनोवैज्ञानिक ही था। आधुनिक विद्याशाखा के रूप में मनोविज्ञान जो पाश्चात्य विकास से एक बड़ी सीमा तक प्रभावित है, का इतिहास बहुत छोटा है। इसका उद्भव मनोवैज्ञानिक सार्थकता के प्रश्नों से संबद्ध प्राचीन दर्शन शास्त्र से हुआ है। मनोविज्ञान के इतिहास को मूलतः दो भागों में बांटा जा सकता है। कौन कौन से भागों में? पूर्व वैज्ञानिक काल और वैज्ञानिक काल, यानी पहले मनोविज्ञान एक शुद्ध विज्ञान नहीं था, अब इसको शुद्ध विज्ञान बनाने का प्रयास किया गया है। जब तक आम चेत में लग रहे थे, यानी आत्मा, मन और चेतना, तब तक वो वैज्ञानिक, पूर्व वैज्ञानिक काल था। और जब व्यवहार को मान लिया, प्रयोगशाला स्थापित हो गई, चीज़ों को परीक्षण कर सकते हैं, वस्तुनिष्ठता आ गई, तो उसको वैज्ञानिक मान लिया। अब हो सकता है आने आने वाले कई सालों बाद फिर कोई चेंज आ जाए। पूर्व वैज्ञानिक काल। <clears throat> आनंद आ रहा होगा आपको पढ़ने में? देखो, पढ़ाई में तो ऐसा ही आनंद आता है, बाकी मोबाइल चलाने में, गेम खेलने में, गप्पे करने में वो आनंद तो यहाँ कहाँ है, मगर इसी आनंद को लो तो वो आनंद भी आपको बाद में मिलेगा। पूर्व वैज्ञानिक काल। पूर्व वैज्ञानिक काल की शुरुआत ग्रीक दार्शनिकों जैसे प्लेटो, अरस्तु, ठीक है, हिपोक्रेटस आदि के अध्ययनों और विचारों से प्रारंभ होती है। देखो, ये भी ढाई ढाई हज़ार साल पहले इतने बड़े विद्वान थे जिनको आज भी याद करते हैं। उन्नीसवीं सदी के उत्तरार्ध तक, अब उन्नीसवीं सदी का उत्तरार्ध, उन्नीसवीं सदी का मतलब 1800 से लेके 1900 का जो 100 साल का समय, उत्तरार्ध का मतलब 1850 से 1900 का जो है, यानी वो जो समय उत्तर का आधा बाद का 1850 से 1900 के बीच का समय जो है, विशेषकर 1878 माना जाता है। इस काल में हिप्पोक्रेटस ने क्या <coughs> यानी इस काल का मतलब अठारह सौ नहीं, पूर्व वैज्ञानिक प्राचीन काल में हिप्पोक्रेटस ने यह तो अठारह सौ अठारह तक माना है, यानी पूर्व वैज्ञानिक काल प्राचीन काल से लेकर यानी ईस्वी पूर्व से लेकर 1878 तक हम इसको मान सकते हैं। समझ गए? यहाँ मैं लिख देता हूँ, यानी ईस्वी पूर्व, ये लोग ईस्वी पूर्व में तो थे, ईसा से पूर्व से मुख्यतः है 1878, यानी कि उन्नीसवीं सदी का उत्तरार्ध। हिपोक्रेटस ने चार सौ बीसी, चार सौ बीसी का मतलब अभी चल रहा है 2021, और इसमें चार सौ, दो हज़ार इक्कीस से भी 400 पहले, यानी कि लगभग 2421 साल पहले शरीर गठन का सिद्धांत, या आप हिपोक्रेटस को आप चिकित्सा में पढ़ते ही हैं, शरीर गठन प्रकार का सिद्धांत दिया था। इस इसका प्रभाव आने वाले वैज्ञानिकों पर काफ़ी पड़ा। और शेल्डन ने बाद में चलकर, आप पढ़ते हैं ना रचना सिद्धांत, व्यक्तित्व के वर्गीकरण के लिए विशेष सिद्धांत, सोमेटोटाइप सिद्धांत, यानी शेल्डन का आता है व्यक्तित्व का रचना सिद्धांत। आ, मैंने ट्रिक बना रखी है, शेल्डन से से बराबर शेप, शेप यानी आकार, आकार के आधार पर, यानी कि गोलाकार हंसमुख स्वभाव के, आयताकार, ठीक है, गोलाकार, आयताकार, और एक और था ना उसमें, गोलाकार हो गया, आयताकार हो गया, एक और था, तीन थे ना। तो इस तरह से जो है ये शेल्डन वाला है। तो ये इसने सिद्धांत, ये तो आधुनिक काल का शेल्डन, ठीक है, हम्म, अब ये और देख लेते हैं अपन, ये लास्ट पैराग्राफ है, फिर इस वीडियो को अपन पार्ट टू में देखेंगे। कहा गया जिसका निर्माण हिपोक्रेटस के विचार से प्रभावित था। ग्रीक दार्शनिक अगस्टाइन तथा थॉमस का विचार था कि मन तथा शरीर दोनों दो चीज़ें हैं, यानी शरीर एक अलग चीज़ है, मन एक अलग चीज़ है, इन दोनों में किसी प्रकार का संबंध नहीं है, जैसे हार्डवेयर सॉफ्टवेयर। परंतु देकार्ते, देकार्ते जो है बहुत बड़ा दार्शनिक था, है ना, इसने कहा था कि मतलब ईश्वर है, और क्यों है, जैसे मतलब मैं सोचता हूँ कि भी ईश्वर है, यानी जो अवधारणा कहाँ से आई है तभी तो आई, तो ऐसे देकार्ते। और कोजिटो इर्गोसम दर्शन शास्त्र में आता है इसका कोजिटो इर्गोसम। लिबनिज और स्पिनोजा आदि ने बतलाया कि सचमुच में मन और शरीर दोनों ही एक दूसरे से संबंधित है और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। तो ये तो सत्य भी है। अब सॉफ्टवेयर अपने आप में काम का नहीं है, हार्डवेयर भी काम का नहीं है, दोनों मिलकर काम करते हैं। कंप्यूटर में देखो ये सॉफ्टवेयर से आप पढ़ रहे हैं और हार्डवेयर का मतलब कीबोर्ड ये पड़ा है, केवल कीबोर्ड भी काम का नहीं है, केवल सॉफ्टवेयर भी काम का नहीं है, ऐसे ही। तो ऐसे मन और शरीर दोनों जुड़े हुए ही हैं। ग्रीक दार्शनिक देकार्ते का मत था कि प्रत्येक व्यक्ति में जन्म से ही कुछ विशेष विचार होते हैं, परंतु अन्य दार्शनिक जैसे लोक का मत था कि व्यक्ति जन्म के समय टेबुला रासा है, जिसकी हमने बात की थी, यानी कोरी स्लेट है, कोरा कागज है, ठीक है, और बाद में उसमें नए नए अनुभव, नए नए विचार उत्पन्न होते हैं। तो दोनों ही बातें सही है। जैसे मान लीजिए हम अभिमन्यु की बात करें या प्राचीन बात करें कि गर्भावस्था में भी व्यक्ति को संस्कार लाता है, चेतना है वो भी कुछ मूल लेके आती होगी, तो जीन्स में आते हैं उसके कुछ अवधारणाएं, तो वो धीरे धीरे प्रकट होती है, तो वो भी है। बालक वैसे कोरा कागज होता है, उसको कुछ पता नहीं, तो वो भी है। तो बाद में नए नए अनुभव से जुड़ता है। बाद में इस वाद विवाद द्वारा एक नए संप्रदाय का जन्म हुआ जिसे मूल प्रवृत्ति की संज्ञा दी गई, इंस्टिंक्ट। और ऐसा समझा जाने लगा कि प्रत्येक व्यवहार की व्याख्या इस मूल प्रवृत्ति के रूप में हो सकती है। यानी व्यक्ति कई बार जैसे खुशमिजाज होता है, जैसे कई लोग खुशमिजाज ही होते हैं, कई लोग चिड़चिड़े से होते हैं, कई लोग क्रूर टाइप के या मान लीजिए हिंसक होते हैं, कई लोग शांतिप्रिय होते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी मूल प्रवृत्ति वैसी है, जन्मजात वो जो सिद्धांत आया है मूल प्रवृत्ति वो, तो ऐसा भी आया। तो अलग अलग समय। अब रूसो जो है, रूसो दार्शनिक का कहना था कि मनुष्य जन्म से अच्छे स्वभाव का होता है, परंतु समाज के कटु अनुभव उसके स्वभाव को बुरा बना देते हैं। जैसे मान लीजिए आपके साथ बार बार बुरा बर्ताव करे तो फिर आपको गुस्सा आता है, फिर आप देखते हैं कि चलो अपन भी इसी तरह से जो है ना अब ऐसा रहेंगे, ठीक नहीं रहेंगे, अब थोड़ा ख़राब होंगे, होता ना ऐसे कई बार। दूसरी तरफ स्पेंसर जैसे दार्शनिक का मत था कि मनुष्य में जन्म से ही स्वार्थ था, हर्बर्ट स्पेंसर है क्या ये, और आक्रमणशीलता आदि गुण मौजूद होते हैं। देखते ना बच्चा होता है, जैसे मान लीजिए उसको भूख लगती है तो माँ को याद करता है, नहीं खेल रहा है, ठीक है, आक्रमण करता है, मतलब चीज़ें तोड़ना फोड़ना, तो सारी बातें सत्य आती है थोड़ी थोड़ी।
समाज द्वारा नियंत्रित कर दिए जाते हैं, मगर वो गुण फिर बड़ा होने के बाद में समाज के द्वारा नियंत्रित कर दिए जाते हैं। फलतः व्यक्ति का स्वभाव असामाजिक से सामाजिक हो जाता है। 19वीं शताब्दी के आरंभ में दो प्रमुख क्षेत्रों में जो अध्ययन किया गया उसका आधुनिक मनोविज्ञान पर सबसे गहरा असर हुआ। पहला क्षेत्र दर्शन शास्त्र का था, जिसमें ब्रिटिश दार्शनिकों जैसे James Mill, John Stuart Mill का योगदान था, जिसमें लोग चेतना और उसमें उत्पन्न विचारों का अध्ययन करते थे। तथा दूसरा क्षेत्र भौतिक तथा जैविक विज्ञान का था, जिसमें ज्ञानेंद्रियों के कार्य के अध्ययन, ज्ञानेंद्रिय यानी जिससे हमें ज्ञान प्राप्त होता है, यानी आंखें, कान, जिह्वा आदि के माध्यम से अध्ययन पर अधिक बल डाला गया। इस क्षेत्र में वेबर और फेकनर आदि का योगदान था। तो यहाँ जो है धीरे धीरे माहौल बन रहा है किसका, वैज्ञानिक काल की ओर, पूर्व वैज्ञानिक से वैज्ञानिक काल की ओर। अब है वैज्ञानिक काल, इसके बारे में हम पार्ट टू में पढ़ेंगे। धन्यवाद।